Hello, welcome to back my channel. आज मैं लाई हूँ आपके लिए एक नई रेसिपी। इसे आप बर्फ़ी भी बोल सकते हैं, मिठाई भी बोल सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो मैंने ये मार्केट से कलिंगड़ लाए थे, एकदम ये लाल वाले हैं और ये बहुत ही मीठे हैं। यहाँ पे मैंने इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हम इसे पीसेंगे। तो मैंने पीसने के लिए बड़ा वाला ब्लेंडर जार लिया है, इसमें मैं डाल के पीसूँगी। अब यहाँ पे इसका छिलका आप थोड़ा पतला ही रखिएगा, क्योंकि अगर छिलका मोटा रहेगा तो अच्छे से नहीं पिसाएगा। अब मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि ये अच्छे से पीस जाए। तो यहाँ पे मैंने दो बार में पीसा था इसे। अब मैं इसे छन्नी से छान लूँगी। तो मैंने टोप लिया है और छन्नी ली है, मेरे पास बड़ी साइज़ की नहीं थी, ये घर में मैं जो यूज़ करती हूँ। तो अब मैं आपको बताती हूँ इस कटोरी से जूस नाप के। तो यहाँ पे हमारा लगभग तीन कटोरी हुआ था, एकदम परफेक्ट तीन कटोरी। ये देखिए, ये दो कटोरी और ये लास्ट। तो यहाँ पे हमारा परफेक्ट तीन कटोरी जूस हुआ है। अब मैं इसी से मैदा लूँगी नाप के। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी से थोड़ा कम मैदा लिया है। ये हमारा जूस तीन कटोरी था, तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी लगभग मैदा ले लिया है, थोड़ा और कम। अब मैंने इसमें डाल के मिक्स कर दिया है। इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना रहें। तो देखिए एकदम स्मूथ है ये, इसमें कोई भी गुठलियाँ नहीं है। तो अब हम बनाना चालू करते हैं। तो मैंने ये कढ़ाई लिया है, उसमें जिस कटोरी से मैंने जूस नापा था उसी से एक कटोरी लगभग चीनी ले लिया है। अब हम इसमें उसका आधा पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी चीनी तो आधा कटोरी पानी ले लिया है। इसमें डाल के अब हम इसे पकाएंगे। एकदम चाशनी एकदम गाढ़ा होने तक पकाना है हमें इसे। यहाँ पे हमने जूस का नाप वन थर्ड रेशियो में लिया था। अब ये धीरे धीरे देखिए गाढ़ा होना चालू हो गया है और गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे तेज़ ही रखा है। इसे हम थोड़ा और गाढ़ा करेंगे, तब हम इसमें जूस डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा हो चुका था। अब मैंने इसमें धीरे धीरे डाल के मिक्स किया है। इसे हमें चलाते ही रहना है, नहीं तो ये नीचे से चिपकने लगेंगे। और इसमें मैंने मैदा डाला है तो ये अब धीरे धीरे गाढ़ा होगा।
तो यहाँ पे देखिए ये धीरे धीरे गाढ़ा होना चालू हो गया है और मैं इसे लगातार चला रही हूँ। तो यहाँ पे गाढ़ा होने लगा है। अब मैं इसमें मिलाऊँगी दो चम्मच के लगभग घी। घी से आपका बैटर ज़्यादा चिपकेगा नहीं और पकने के बाद इजीली निकल जाएगा। डालने के बाद हम इसे फिर से चलाते रहेंगे लगातार ताकि ये नीचे चिपके ना। और गैस का फ्लेम मैंने हाई रखा है। हमें इसे अभी और पकाना है, एकदम गाढ़ा करना है। यहाँ पे देखिए ये पक चुका है क्योंकि बैटर देखिए कितना स्लो स्लो गिर रहा है। और पहले जब देख, दिखाए थे तो एकदम मतलब फास्ट गिर रहा था। तो हमें इतना पकाना है कि ये बैटर थोड़ा आराम से गिरे और गाढ़ा हो जाए एकदम। तो यहाँ पे मैंने टोप ले लिया था, इसमें घी लगा लिया है। अब ये मैं बैटर इसमें डाल दूँगी। मेरे पास और ज़्यादा कुछ अवेलेबल नहीं था, इसलिए मैंने ये टोप में ही बनाया है। और मैंने इसे डाल के एकदम अच्छे से टैप टैप कर दिया है। अब मैं इसे रख दूँगी ठंडा होने के लिए। तो मैं आपको दिखाती हूँ एक घंटे के बाद लगभग इसको। तो देखिए रेडी है रेसिपी। और मैंने इसको एक से डेढ़ घंटे रखा था और फिर निकाल दिया था। देखिए कितना स्पंची लग रहा है। अब मैंने ऊपर से इसमें काजू बादाम कटे हुए बारीक डाल दिए हैं और अब मैं इसे अच्छे से काट लूँगी। ये रेसिपी बहुत Easy है और ये मैंने फ़र्स्ट टाइम बनाया था अपने घर में, सबको बहुत ही पसंद आई थी। तो आप यहाँ पे एक तरबूज से कितनी टेस्टी मिठाई बना सकते हैं। तो इसे आप स्लो स्लो कट करना क्योंकि ये बहुत चिपकते हैं। तो आपको रेसिपी कैसी लगी एक बार ज़रूर बताइएगा। ये मैंने बहुत मेहनत से बनाई है। तो देखिए कितना टेस्टी लग रहा है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है।
तो आपको कैसा लगा रेसिपी प्लीज़ शेयर करिएगा और अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। So thank you so much.